बुले हूँ जीवतों जोने राज्याविशेग कई ए लोको तुमने जीवता मानताज न थे। हमे लंकानु राज्याविशेग जोई नायाची है विभिशनना ललात्मा तिलक करिए। मले तिलक करिऊं तिलक भुसावी नाखिश। एनी संख्या केकली सईनी को नी बोले महाराज संख्या नी गणतरी करें मुरख के वाई अधार पदम तो जूथम जूथब छे कौन गणतरी करें बले गंमे तेटला अगणी तो इपन अंते तो रीचने वावर ने अमारो खोराग छे तपस्वी नी ताकात के लिए अन एनी सेना मा मोटा मोटा सहीनिक को दूथ कहें महाराज मोटा मोटा नी तो क्या मुलाकात थायो उचे नी पर आखी सेना मा नाना मनानो कोण एनी हमने खबर चे कोण हनुमान जे मने प्रथमावीने लंका दहन करिए तमारी हादिली मा जैने आखी लंकाने अनाथनी जे मिस्रदावी ये राम सेना नो नाना मनानो सहीनिक छे बाग की बद्दा एना करता उपर चे आखी सभाव पर मानसिक असर थे को अनुमान जो नाना मनानो होए तो पछी अवे जीववानो कोई प्रश्ण उठसो न थि तपस्विनी ताकात कितली महराज तपस्विनी ताकात शू वर्णवू एक बाणमा समुद्र शोशी लेवानी जनी शक्ती चता ए नई नागरे त आपने शू करूँ जो ये अने तमारा भाईयाने मता प्रण दिवस दर्बनी पथारी करी समुद्र ने किनारे साधना करवा बेठा ओ बास ख्यालावी गयो बुद्धी बढ़नों मर्म मली गयो विबीशन जिवा भीरूनों मतले इन साधरनी सामे साधना करवा बेशे एमा शूत आकातोई ख्यालावी गयो बास सवे बंतरी दे आ मुद्धो पकड़े रावा समय जोई पहला दूते लक्ष्मन जिनो पत्र आपे रावने दाबा आच्मा पत्र लिदो अटलो मोटो मानस पोते दो वाची नहीं एक मंत्री बाजु मातो एन आप लेवांच अने मंत् मंत्री समझदार रतो एक कड़क भाशा में लखाये लो पत्र मनमा मांची अने मंत्री एक पत्र पाच्छो पर आवन ना आत्मा पर चरण मां मुख्य के दो महाराज आप पढ़ी लो पले क्या मंत्री समझी गयो कि आमाची लखान लख्यू जोड़ती बोलीन मांची तो आ अने मारी नाक्ष्यप आणि के लख्यू जे लख्यू मने वाच्भू मारे लख्यू जोड़ती होती है रख्यू भी जाए खिए पर आने माच्भू पड़े के तारो कार आवा आए ले पहला मारू मृत्यों आ निप जाओ ज़िए महाराज आक्षरों मने बराबर देखाता न थी बाशा समझाती न थी कारना कागर तो संतो वाची शेके निशी चरो न वाची शेके अन थी एक कारनी चिथी रावने आथ माले इन जरे वाची से तेरे कहूं छे का नानो तपस्वी बहु बोलको लागे दर्ती उपर पड़े पड़े आकाशने दर्वाना सपन से उतो लागे महाराज जे क्यों है कहो पाकि आगटना आमें तमारी अगर रजू करी बास तपस्वी नी प्रशंसा कर वी हो तो बहतर छे तमें पर विविशन नी जन तपस्वी नी पांसे जता रो दूते कई महाराज आमें खाली खबर आपता जाएवाँ छी बाकि आमें जवानाच छी ब्रमानंदनी अनुभूती करे एपसी विश्यानंदमा न रहे महाराज तुरसिलाज जी लख्यू छे ए राक्षस नोता अगस्त महाराज ना शिश्यता शापने लिदे राक्षस बिने आता रावन नी सभा माथी निकड़ी गया भगवान ने वंदन करी एलो को ये विदाय लिदी अहीं त्रण दिवस पूरा थे अबीन ये नमानत जल दिजड गये तीन दिन बीती त्रण दिवस पूरा थे अपन समुद्र ये राम जी ने नमतु आप्यों नहीं भगवान राम जी उबा थे या लक्षमन ने साथ केरो लखान तेला छिमान बान सरासन यानूक शोशोबारी दिभीशीक क्रिशान ए लक्षमान दनिश्मान लाओ आखा समुद्र ने बहंत रगनी ची बाली नागू त्रण दिवस सुधी में एमने प्रार्थ ना करी एमने नमतु नाचू जाजे ख्याला ओ लक्षमान दनिश्मान लाओ केशाथ सन बीनाईक कुटिल सन प्रीती सहज त्रिपन सन सुन्दर नीती ममतारत सन ज्यान कहानी अतिलोभी सन बीरती बखानी क्रोधी ही साम कामी ही हरिक था कुखर बीज बोये फल जत शखनी आगर विनाई नकाम और कुटिल नी आगर प्रीत नकामी सहज क्रपन नी आगर सुन्दर नीती नी वातो नकामी ममतामा दुबेल आगर गिनान नी चर्चा नकामी अतिलोभी नी आगर वैराज्य नी चर्चा नकामी क्रोधी नी आगर शांती नी वातों नकामें कामी ने भगवत कथा आप दू खाराश वाली जमीन मा बीज वाओ आजे हूँ लक्षमा लाव धनुश्मा बस लक्षमाण जी खूब राजी थे अकबस महाराज आप पहले दिव से करवानी जरूर थे तोन दिवस मौडू के प्रभू ये शरसंदान करि नक्षमा जी मातमा हुँ कायो जे ब्रभवान ने जो हिलकेवान लागया प्रभू मने मलागये जे गीमे 기분 मारोष्वभाव आपना माउतो जाई अपण रोश भरावा लागये जे बगवान ने कंगॏ नहीं ये तो अरस परस जे लक्षमाण ता अने मल्या चार तेया ने जीवता छोड़ी दीदाई मारा सभाव नू परिणाम ने तरहू समाधिमा हों अने तू राक्षत ने मारा अवगर छोड़े कोई दिवस बने नहीं पने ए मारी शरणे राखवानी जेक वरुती छे ए सभाव नू परिणाम छे प्रभू ये अने आयो जो भगवान ने मोती थी वधावता समुद्र देवे प्रभू ने वंदन करीन करू महाराज माप कर जो अमारी जड़ करनी मैं तमने जल्दी निर्णे ना आप्यो तो मैं बाण मार सो तो अमनाउं सुशाई जैस खलास थे इस पड़े मां आपनी महांता नहीं मा भारे भारे परवत उपर समुद्र मा लाकडानी जम तरसे आप सेतु बंधाओ अने सेतु नी रचना थशे उपन मदद करिश मारी रिते जल्चरो द्वारा मारी रिते अने समुद्र उपर सेतु बंधाए तो प्रभू आपने कथा मा मारू नाम अमर बनी ज़सु नाम लाजा बान मारा उत्तर किनारा उपर फेंकी दो मने राक्षासो परेशान करें प्रभु ये उत्तर किनारा उपर बान राखी सफ़ड करिऊ सागर नी पिड़ा हरी लिदी समुद्र नो निर्णै स्विकारवा मारो सेतु बंध बादवादाओ प्रभु ने आ सूचना टोल गवार सुद्र पसुपारी सक ले ताड़ना के अधिकारी सक ले ताड़ना के अधिकारी आ समुद्र ना प्रसंग मा अटला ने लाकडी लेईन फटकारों तो सरखा चाले दोल ने दाइली लेईन पीटों तो जवागे नवार ने लाकड़ी लईन मारो तोज सरखू चाले पशू ने लाकड़ी लईन मारो तोज सरखू चाले शुद्र ने लाकड़ी लईन मारो तोज बराबर वरते अने समुद्र ना प्रसंग्मा समुद्र काई पुर्वाद्र जी बाकिन्हे लाकडी लेट फटका रो तोज सर खूचा ले पूर्वाद्र है जयने को स्वामी जी तरफ होई यह लोगो आक्षे पो कर्या करें बाकिन्हे समद्र जगत्मा तमाम स्ट्रीयों में जएने स्री सित्हा जीनों दर्शन था ये पुरुश कोईद तुलसिदात जी निज प्रभु में देख नहीं जगत आपक्षा जे मानस नहीं थाई गई एक नहीं आरी नहीं अपराट करें कोई नहीं अपराट करवानी द्रस्टी नहीं अनिवेदन के तुलसिदात जी नहीं लागू पड़ें समुद्र बोलें इतले फर्याद करीवें तो दरीय जो कि तु आम केम बोलें और विजु एकारना संदर्भ मां जो जो या त्रेता यूगमा केवाए लूचे त्यारे कड आम लागू पड़तों एकडाजे त्यारे कड़ यूगमा कोई नहीं लागू नहीं पड़ें इमपन कहीं रामचरित मानस मा तुलसिदात जी बदू लखे पड़ें पात्र ना मुखें जे संवाद बोलाए ये तुलसिदात जी लखें पड़ें पड़ें इस संवाद नो कि तो करें जे काम एकला स्तिरी न वात नति। दोल दूल्ड़ नेवागार्वा मांट पीट बोलू ये तोजवागे गवार शुधॡ्र शुध्रनो विशेशन गवार ये अनो पासो गवार उट गवार शुद्र ना वर्तन की समाज नि संस्कृति ये अने अस्मीता हमरी स तो तुलसी का इन्हें फटकारवा थी सारा इसमाज जो सुरक्षित रहतो तो इवागवार शुद्र ने फटकारवा मां वांधो नहीं पशु नारी जे नारी नो सभाव पशु करता पड़ालको थे जनामा पशुता अभी गई मानवता ने बदले एवी महिला माते आज तुलसी जाज जिये कामीनी ने मारवानी वात न थी करी कामना ने मारवानी वात करी रोगी ने मारवानी वात करी छे तुले गोस्वामी जी कोई रिते अमा अपरादी तुलसी जवासंत माते शब्द वापरोज गलत अपराद लागे तो समुद्र महराज परमात्माने से तु बंदनिवात करी ने विदाई ले छे वो स्वामी जी लख्यों नीज भावन गवनेवु सिंदु स्रीरगु बीरगी अक्मत भावु यह चारीत कली मलं हर जथा मतिदास तुलसी गावु तु शुक्त भावान सौ शय समन दमन विशाद रगुपातिक गुन बनाहा तजी सतलक आस भरोस गावगी सुनगी संतत सथ मनाहा नीज भावान गवनेवु सिंदु स्रीरगु बीरगु बीरगुटु प्रमात्माने सेतु बांधवानों मत गमी गयो समुद्र निज भवन गया। कल्युग ना मेल ने हरनारु आ चरित्र गोस्वामी जी काय में मारी मति प्रमाने गयों बगवत चरित्र एतो सुखनू भवन चे संशय नू समन चे और विशादोनू दमन करनार चे आशात्रिष्णा छोडी। प्रमात्मा उपर पुर्ण भरोस राखी जे गाय तेने त्रण मांथी जे जो ये ते मले छे हे शठ मन ए प्रभुन तो गुणगान कर आतली सुचना पी। तमाम मंगलने आपनारू सकल सुमंगल दायक रभुनायक गुनगान परमात्मान अगुनगान जे प्रेम के गाशे ते भवसागरने वहान वगर तरी जसे आतली सुचनापी गो स्वामेगी सुंदर नहीं समापती करे इती श्री राम चरितमान से सकल कलिकल शुविद्वन सने विमल वैराग्य संपादनो नाम पंच मह सोपान सुंदर कांड समाप्ठ श्री सीताराम चंद्रार पढमस्तु बोलो राम चंद्रवत्या काए नवाचा मन सेंद्रेर्वा बुध्यात्मनावा प्रकृते स्वभावा करो मियध्या सकलं परस्मै नहरायना एति समर पयामी राम चरित मानस्नु पांच मुसोपान प्रभु नाचरणमा समर्पीत करीने चठो कांड लव निमेश परमान जुग बरश कल्प सर्चंद बजसिन मन तहिराम कहं काल जासु को दंड सिंद्र बचन सुनिखान सचीव बोली प्रभु असका हूं अ कायू कैवे विलंब करवानू कोई कारण न थी सेतुनी रचना शरू करो जाववन ते कहूं महाराज आपनू नामज भवसागर उपर सेतू जी अनवान जी कहूं महाराज समुद्रमा जड़ हतूद नहीं के तो तमारा दुश्मनों नी इस्त्रियो रुदन करी अने मुद्र खारो जाई को सुंदर उपती बदाए पुद्पताना विचारो रजू करया यहां तमाम रीचने वानराओने सूचना मली शीलाओ चत्तानों पत्थरों पहाडों लावी लावी आने नलनील ने आपेछे नलनील हाथ दाड़ी आने सागर मानाखे जे पोते डूब संतों का पत्थर जरमा नाखे पड़ पत्थर तरतो तरतो दूर जतो रहतो तो से तू नौतो बंदा तो से तू माटे तो कम से कम नजी कावू जोई तू तू अनुमान जी ने थाउ के शक्ती वेरफाई चे अब अबदा पत्थरों तरता तरता दूर जता रहतो तो से उपर मह लखामावे बनने ने जोड़ी देशे पच्छी जुदा पड़ता रहे अना एम पड़ता है जै कि बदा उपर राम राम लख्यू आने पच्छी से तुबंदा यो कहना उपर पग मुकी मुकीन जीन चने वांदर चाल्या एक भी बराबर ना कियो है राम नाम उपर पग के मुका है ये तो राम नाम नो महिमा गता लिए अपराद करो क्या है कि वाने इतली इच्छा था है कि ये राम नाम उपर पग मुकीन चाल्या आता है इतली तरह जैना पगला राम उपर होई ये तरह जैना पगला हराम उपर पड़े ये बदा डूगे जैना पगनी थे स्णि ξैटूनी अद्भूत रचना थेए थोड़ा समय माँ सेतू पूर्ण थेओ श्री रगुवीर प्रताप ते सिंधो तरे पाशान समुद्र उपर पाशानों तर्या आने आखो सेतु निर्मान थे गेव बगवाने दर्शन कज़े बगवाने मित्रों ने कहुँ आ भूमी बहु सुंदर चे पवित्र चे मारी इच्छा चे बगवान शीवजी ने यही भूमी पर भगवान शीवजीन उप्रागेत्य थाए ज ऑट्य हमी बहु ए रामेश्वर भगवान की भारती संस्कृरति पर पिं आने भगवान राम जी ओआत ही शीवजीनू शीवजी करा भगेवाने अर्ती इंसंघ्षिप माथा से पची कथाने आगल नही जाओं सुझी दो मिनिट के लिए सत सुरुष्टी तांद वर रचाईता सत श्रूश्तीतां देवः रचाईतां नत राज राज नमो नम्न घुली रामिश्वर भगवान बगवान राम जी ये बगवान चंद्र शेखर में पूजा करी अने कहूं आ संसार मां शिव समान मने कोई विजू प्रिय न थी मारो भक्त क्यवडाऊ शेन शिव नो द्रोख करसें तो ए मानस कदी मारी भक्ती ने प्राप्त नहीं करी शकें कदाज भक्ती नो दम भाच रिशकें कितली मोटी एकता स्ठापित करी शंकर प्रिय ममद रोही सिव द्रोही ममद आस ए नर परही कलप भरी घौर नरक महबास तो ये वो मानस कल्प सुधी नरकमा निवास कर से शीवने राम, शीवने कृष्ण बनने एक छे ये माजे कोई भेट जोशे, बिलगपन जोशे एने नरकमा निवास कर वो पर से संप्रदायोनी जड़ता मा गणिवखत आपने सनातन वातोनों अपराद करता हो ये छे तुलसिदाज जी ये त्यासुदी लग्यूं के जे मानस रामिश्वर जीना दर्शन कर से शे शे शरीर छोड़ा बजी मारा धाममा सी दर से पंगा जल्लावी अने जे भगवान शीवजी नो अविशेक कर से ते सायुद जी मुक्ती ने प्राप्त कर से आम शीवने हरी हर्णु एक के साबीत करी ने भगवान रामिश्वर जीना आशिरवाद प्राप्त करी ने शीवजी ना आशिरवाद मलवी ने भगवान राम जी अमित्रों ने सुचना आपी अवे आपने परस्थान करी आखो समाज तैयार जे सेतु बंधना प्रथम सौपान उपर भगवान राम जी उभा जे जामवंत जी बुद्धिमान व्यक्ति छे वयोवरद व्यक्ति छे राम सेना मा एवने भगवान राम जी ने एक प्रश्ण करे ओके महारा जे अपनी जे संख्या छे एक सेतु द्वारा अतली संख्या ने पार उतारवी एक घणु कथी जे सेतु नानो जे बुद्धिती निवड़े पी बिल्कुल ठीक है बगवान ने करूँ ठीक जोई है बगवान पगत्या उपर चड़ी नाम सेतु नी रचना ने जोई जे एक शू करूँ पड़े वक्ते गटना बनी तुलसी जी लग्यों परमात्मानों दर्शन करवा माते तमाम जलचर जीव समुद्रनी बाहर है देखन कह प्रभु करूना कंदा देखन कह प्रभु करूना कंदा प्रगट भए सब जलचर व्रिंदा प्रगट भाई सद जलचर व्रिंदा परमात्मानों दर्शन करवा माते तमाम जलचर समुद्र नी उपर पारी नी बाहर आवी गया चिकार समुद्र भराई गयो बगवा ने जामवन्त जीन कायो तो मैं कहता था ये वात बराबर के सेतू नानों जे अनों जलचर जीवो बदा जी समुद्र नी बाहर निकला जीन एना बदा उपर पग मुकी मुकी न चालवा माण। आप बद्दा है वे सेतू जे अमा दम्मे चा पग मुक्षो अना उपर दी पार उत्री जवाज भगवान न दर्शन बाते निकले ला जड़ चर जीवो जा मुंते बेजी दलिल करी महाराज समुद्र चंचाड आज जीवो पर तरना रहा अना उपर पग मुकी ने डूप की मारे तो आखी सेना खलास थी जैसे आप पर योग करा ही नहीं महाराज सुब रहो सो बोले नई ये डूप की नहीं मारे कैम कि तम जो जहां सुधी है मने जोसे कि ये सुधी डूप की नहीं मारी शेके तिनकी ओटन देखी ये बारी मगन वहे हरी रूप निहारी परमातमाना दर्शन मा इतला बदाए जर्चर जीवो मगन बनेला भगवा ने करूँ ये डूप की नहीं मारे तमेना उपर चालवाला लूप भगवा ने करूँ तमारा बनावेला सेतु उपर हूँ चालू मारा बनावेला सेतु उपर तमे चालू आने सामे किनारे अपने बदा हूतरी जही है परमात मानों निरने इबदाने गवों छे तुर सिदाज जी लेख्यों काफी गिर्दी अमुग सेतु उपर अमुग जर्चर उपर अमुग शक्ति शाली अतावले आकाश मा कूदी ने आम आखो समाज भगवान नी दयाथी सामे किनारे पहुँचे हो लंका मां प्रदेश उपर पग मुक्यों सुबेल नी तलेटी मां भगवाने मुकाम करेऊ जा मुवन्त जी ये सामे किनारे जे इन पाच्छु भगवान ने पूछू कि महाराज एक प्रश्णत्री जो कि तमने खबर हती कि तमने समुद्रने किनारे उबा रहो और अटला जर्चर जी वो तमारा दर्शन करवा माटे बाहर निकले और तमने जो इन मगन थाए और पची एना उपर पग मुकीन सामे किनारे पहुँची शकाए ये वो जो तमने ख्यालत हो तो आज सेतू बांदवानो परिश्रम हमारा पासे शुकाम करायो कारण अगर निया अटली शक्ती जड़ भाई महारे चाए उहाँ जामवनत जी आपनी वात बेलकुल साचीज है कौ़वर्या जल्चरत जी वह क्यार है तो आप उभारे हैं क्या आप वह रेंखा और हैं कräमात माजगत ने कहे तम अबजननो सेतू निर्मान करो पचिए उआवी नू भरों अनू आयवा पचिए तमारा माटे भव सागरमा एके पगलू खाली नहीं जहाँ पग मुकोत्य थी पार पहले साधनान समर्ण नो सेतु निर्मान करो पहले पुर्शार्थ का सेतु निर्मान किया जाए बाद में प्रभु कहें मारी कुरुपा आवी नू भीरेश पर तमें सेतु न बांदो तो शू करो जामवंत ना मने नू समाधान थयू छे नहीं भगवाने रीच ने वानर में सुचना आपी तमें बदा फड़फूल खाई शको जो लंका ना फड़फूल रीच वानर खाव जाल आगया राक्षास्वाइन अटका हुआ गया जे लोको यह अटकाया एना नाकान कपाया जेना नाकान कपाया अमने रावन ना दरबार मावात कर एक महराज आपने जड़पाई गया कैं समुद्र बंधायों सेना अपना जामना पादर मागी चुकी शे रावन एक दम कड़ाई गया हुआ है डशे मुख्य बोली गया कि रावन मात तेहां के वाई जे जर्य तुट दसओ इंग एक साथे बोली जैसीं तर आरू मृत्यों दस दिवसमा था ही जैसीं रावन आज पहली वार बोली गया बहर्त समुद्र बंधायों और हम पाड़ व्यावार मार् इतले दस मुगे ये बोलो जे साधर बंदायों पता ना भई ने भीतर छुपावी मंत्रियों नो फड़ी एक वार मतली दो जे मंत्रियों पाची खुशामत करी जे रावन संध्या थता पता ना दरबार ने विसर जीत करी पता ना भवनमा आवे चे मंदो दरी पगमा पड़ जेना नाम मात्र थी सेतु बंदायों एनी साथे विरोध करीन तमें शूप राप्त करी शक्षों पुत्र ने गादी आपी आपने प्रगवत चिंतन करिये सितान पाचा आपी दिये अटास चिकर तो पता नी पत्नी ने साथे लई रावन लंका ना शिखर उपरे काखाडा नरती शारा मा मनो रंजन मानवा चतो रहें ना बगाई ने चुपा हुअ माटे कि बहीर सूखन आश्राई करे क्रें साथे सवाग यहekerने अंदर काई ना मरती वालखा मारे नरत् की माँआ जाओ तो मने सूख करें प्लाने जाओ तो मने सूख करें हुँ कलबों मा जाओं तो मन सुख मले भीतर जारे मानस ने कई न थी रहतू क्यारे मानस बाहर थी भरवानी कोशिश करे हैने मानी भी ने कोई दिवस बाहर थी मढ़तू न थी एक खुटो प्रयास रावन गयो अई सुबेल नी तवेटी मा भगवान बिराजे शे तुलसिदास जी लख्यू मात्मा जी चर्चा करी शे भगवान सुता शे सुगरीवना खोड़ामा मस्तक शे विभिशन नी साथे कही कई कवाचित करी रहा शे अंगदने हनुमान बढ़भागी भगवानना चरणार बिंत चापे शे एमा भगवाने जो यू पुर्वदिशा मा चंद्र न उदई थाए चंद्र ने जोता भगवाने बदा मानसों ने पताना मित्रों ने पूछू शे भाईयो आच चंद्र नी इंदर कालो दाग शानो तमारी बुद्धी प्रमान कव बदाए पत्पतानी रूची पत्पतानी विचारधारा प्रमाने पत्पतानों मत रजू करो सुगरिवे कव महाराज मने में लागे शे चंद्र उपर भूमी नो पढचायो पड़े जे ने नो कालो दाग शे अंगदे कव ब्रमा ये रती ने बनावी त्यारे कामदेवनी पत्नी रती ने सुन्दर बनावा माते चंद्र मामा थी चार कड़ा लए रती ने आपी चार कड़ा उची थे कि एनु एने कलंक लागी गयो यानि काड़ास लागी गुरू कोई ये करू के नहीं मारा चंद्रनी अंदर कानूं से हमादी आकास देखाई से इटले काड़ो डाग से कोई ये करू हमाँ खाड़ा टेक राग से इटला माटे काड़ो डाग से को ये का हूँ चंद्रह ये गुरुपत्नी नो अपराथ करो गुरुदोह करो येनो इनु एन इने कलंक लागिए इनो कालो डाग से को है को ये को राहु एने अवार नवार गली जाए है हैं इनो एने एक बीती सिवा इसे है इतला माते कालो डाग से सव पुद्पोता ने रिते बोले जो यह कहुँ शंकर भगवाने कामदेव ने बालो एरे कामदेव ने तो ज्वाड़ा लागी ने बढ़ी गए उपन पेलो धुवाड़ो ऊपर ऊड़े लो पुद्पोता ने मत प्रमान बदा बोलवा लागी है के चंद्रा ने वीश बनने भाई छे नानो भाई ने मुटा भाई ने खुप प्री छे इटले चंद्रे नाना भाई ने रदई मां स्थान आए पूछे प्रभुनी जे स्थीती जे ये ने आमाध्यम द्वारा रजू करी शे बरत तरफ ने मने बागे शे नाना भाई तरफ अती प्रेम शे नाना भाई ने रदई मां स्थान आए पूछे इटले कालो डाग लागे बदाए पोत पतानो मन तवी रजू करी हनुमान जी बाके प्रभु शे तो कहीं जुदूर लागे स्थों। महाराज मनें लागे शे चंद्र तमारों भक्त शे तमें तमारा भक्त chess ना रदयमा कायम निवास करोसी अश्य आने महाराज माप कर्य जो बदानी रुबरु मां कईः तमारों रंग कालोंः अने एतला माटे चंद्र ना सोई शाम तावास मने तो एमाहा तमारू दर्शन थेरूज भगवत भनमान जी नी तो अनन्य निष्ठाजे जा जोवेत्या जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है पिला दे वो साकी मई अर्ग बानी के बेहोश होके भकू तू ही तू है चारे माजू परमातमा जनमां जी ने देखाई है जनमां जीनी चर्चाबढा ने खुभ गमी प्रभुये जोयू दक्षिन दिशातरफ बस राम जी मोटे बागे दक्षिन दिशातरफ आम बराखर द्रश्टि करीज ने तेर वरस तो दे जारे जो ये त्यार उतर दिसी देखत भई उतर दिशा तरफ जोता रहा पान जारे बराबर दक्षिन दिशा तरफ दश्टी करी पसे लंका मा कड़ा का बोलवा लाई आज भगवाने दक्षिन तरफ जो यू विविशार प्रभू लंका मा वर्शारू तुनों समय जे नथी वुरुष्टी नहीं था विजली नी चमक नथी तो रावन ना ऐश्वरिय नी आज चमक छे पतानु ऐश्वरिय देखाडी रहो जे अने आ मेघनी गर्जना नथी पन रावन ना घमंड न उंकार जे मतलब महराज रावन अत्यारे खाला मा मनुरंजन मानवायो जे एना उपर मेघाडेंबर छत्र फरेजे जाने मेघनी गटा लागेज वाजिंत्र वागे तमने मेघनी गर्जना समलाईज अने मंदोदरी ना श्रवन तातंक ए विजली ना चमकारा जे वो भास थाईज प्रभु आतो ऐश्वरिय नो प्रभर्षन छे अने अहंकार नी गर मंदोदरी ना श्रवन फूल तूटी म नीचे पड़ी गया गंधर्वोना म्रदंग फुटी गया और कोई जुए कोई जोई शेक्यों ये विरते बाण पाचू राम ना भाथा माजे पोची गया अर अस भंग थयो अस्त्र शस्त्र कोई जोई नहीं धर्तिकंप अनु भवायो नहीं आपदू केम बन्यू बदा गबराई गया सवामा रावन ना दसे मुगूट नीचे पड़े आई लईने अमने पाचा माथा उपर भुगया तुरसिदाज जी काये जे के रावन अने दश्रत नी विचारदारानो तफावत आजे दश्रत जीनो मुगूट नीचे नोतो पड़े खाली 300 थयो तिया इमने निरणाई करियो गादी रामने अरपन करिदो सत्ता छोडवानो संकल्ब अने आनो 300 नहीं दसे दस नीचे पड़े तो इपाचा लए इन माथे मुख्या पड़े गादी छोडवानो विचार ना करिए रावन नी विचारदारा पड़ आज भैवित लागे छे रावन खुद भैवित था यो तो था केम बने पड़े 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 ना भैवने छुपाओ तो अहंकारी रावन के अवाला लागे पड़ानी पत्नी ने लए महलमा आयो थे फरी एक वार मंदोदरी ये समझावानी कोशिश करी छे रावन मानतो ना थी विनोध करी मंदोदरी नी सामे चर्चा करी सवार पड़ता ये पड़ाना राज दर बार मावीन बैठो छे मेदनी भराई चुकी छे सुबेल नी तड़ेती मा भगवान रामे पतानों नित्यकार ये परवार अपची जामवन्त जी ने पूछू से मित्र बर्गनी सलाह ले दीज़े एक बाईयो अवे आपने शू करूँ कोई पड़ निरने प्रभु ये सलाह अगर नहीं लिदो जामवन्त जी ये करू महराज हजी एक वार अपने रावन ने समझावानी कोशिश करियें और जो रावन समझी जाए तो आपने युद्ध कर वोली थी दूत पठाईये बाली कुमारा बाली कुमार अंगद ने राज दूत तरीके मोग लिये पसंदगी अंगद नी थाई अंगद राज नितिग्य मानस छे किसके नदानों युवराजपत भोगवे जे बड़ी अंगद ना पिताए वाली ये रावन ने छो महिना सुधी गिर्फतार करेलो बगलमा दबावेलो इतले वाली द्वाला रावन पराजित थेलो ए रावन ने पराजित करनार वाली नो पुत्र मानसी करीते पन रावन उपर वदारे सफ़ल थे योगनाशे इतला माटे अंगद नी पसंदगी थाई अत्वा तो रावन ने बतावाने कोशिश के रामने सेना मा जुती जुदी परतिभाना लोक हो जे एक अनुमान छेवन ने जुदी परतिभा मोकलवानो निरणाई अंगद ने पसंदगी भगवान ने वंदन करी अंगद तयार थाई प्रभु ने कई महाराज आपना कारियों तो बदा स्वयम सिद्ध छे आप तो केवल मने आदर आपी रहा जो आकि आपनों कारियों उसू करी से पड़ प्रभु मने बतावो महाराज जैने कयामद्धा उपर चर्चा करवी भगवाने जे मुद्धों बतावो आपने लिचारधारा काज हमार तास हीत होई अंगज आपनों कारियों थाए अने रावन नों कल्यान थाए वी चर्चा करजे रावन नों कल्यान थाए अमने मारू अवतार कारियों जे छे ए पुर्ण थाए रावन नों कल्यान थाए वी चर्चा करजे अंगा तैयार थाया, भगवान ने वंदन करी, लंका मा प्रवेश, मानस माय में लख्यू छे प्रवेश करता आज, रावण नो एक पुत्र है ने मल्योट, अनि रावण नो पुत्र कहीं जें तेम बोल्यों, ने नी भासा आने यहनू वर्तन बराबर नहीं लागता, बन्ने मानस मा लख्यू छे अंगद राज मारग उपर निकले छे, अंगद कोई ने पूछता ना थी लंका ना राक्षसो कहा, सीधे सीधो रस्तो राथ दरवार मा जाएं छे, पदा नहीं के आपना दरवाजा पासे उभो रहे मा फाइदो ने, महिलाओ पुता ना बाल को मैंने मारगे जई रहोचू, एनू सनमान थे, पदा मने हनुमान जी माने पूजी रहा छे अंगद विचार करे, मनमा मनमा मस्कुराता अंगद, रावण ना दरवार ना दवारे कहुचे जे, सेवकों ने भीतर मुकिलाक तमारा मालिक ने कहो, रामदूत अंगद मुलाकात मांगे जे, आउम, वेजना अंदर गया, रावण ने पुझी, कपि कुंजर ने अंदर ले गया, अंगद रावण ना दरवार मा प्रवेश करे, पन जथा मत गज राज मह पंचा मन चली जाए, जे मदमस्त हाथियों ना तोडानी वच्चे, सीह निर्भीकरी तजम प्रव प्रवेश करे, एम रावण चरन पंकजने रदे माधारी, प्रभून उस्मरण करी, राम दूत, राम नो आसेवक निर्भेटाची जाले प्रवेश करे जे, अंगद ने जोता आखी सवाव भी थे गई, रावण सिवाई बदा हुआ थे, नहीं तर रावण ना दर बार नो अंगद नू प्रतीभा, एनू आगमन एकलू प्रभाव शारियत, राम भगत चाहिए, अमुक व्यक्ति ये भी होए ने नम्मू नो होई तो ये नमस्तार थे जए, अमुक व्यक्ति निजामे, अमुक भजनानन्दी पुरुष निजामे तो मैं आँख न मिलावी सको, तो खुद राम दर्शन करे लो मानस, राम भगत चे, इन्हें आटलो आजर मले मास्चरियशू, वो स्वामी जी कहे, शिर्नाई, आसन मल्यू, विराजित थे, अंगल ने आटलो सनमान मली गई विरावन थी, सहन न थे यू, इतले एकदम तुछ भैशा मा बोले, के काख द नहीं भाषा मा बोलू जईतू तू, पड़ हे बंदर कोन छो, अर्धी चोपायमा प्रश्न, अंगदे अर्धी चोपायमा प्रत्युतर मैं, रघुवीर दूत दशकंदर, हे दशकंदर को रघुवीर नो दूत छो, मारा पिता नें तारे दोस्तियती एकले मनेम थयू के लाओ दे इतनी वातों कहिया हूं, तारों अकल्यार न था एकला माते, अजू मौड़ू न थी थयूं, पाच्छू फईश कायम से, श्री सिता जीने पाचा राम जीने सुप्रत करी दे, राम ने शरणे आवीजा, परमात मातने अभयाक से, अने लंका ने बचावीले, ता आवन धाश्यकर्तों के बाचियों, पहला ये वात कर, तारों पिता कौन? तारां पिता न रे दोस्ति हो, ब्रमा न साथ मितरता न बहं दू, वानर न पिता साथा दोस्ति, कोन तारों पिता? नाम आप! अंगदे कईव में जानी जो इन नाम नदिया तो मारा पितानो नाम आपीश तो तमने जरा शरम थाजे कईव नहीं बताओ तो सुनिए अंगदे नाम बाली कर बेटा मारो नाम अंगद उन वाली नो पुत्र क्या रे मुलाका थेली मुलाका थेली ये तो रावन शानो अभिमानी रावन आपाली बानर में अगदे कईव रावन दस दिवस पचिए वाली जां गया चे क्या तमारो मुकाम थावालो नो शे अन्य ये वक्ते तम्हें बनने मीत्रों बाहु मां मड़ी और भेटी ले जो न कुशरता पुझ्यों तो मारा पिता जी विगतवार बदी कुशरता केश के रामना विरोधनी कुशरता केवी हो एकज बाने वाली ना विनाशनी वात सामरता खड़खडा तसी पड़े हो दिखकार चे तारा ना गर्वने लजावना रंगत तारा पिता ने जे तपस भी ये मारे हो येनों दूथ के अवडावता तोने शरम नथी आउती अविजा मारा पक्षमा तारा पिता नो वेर ले लो तू कुड कलंक ठेयो अंगजे कई रावाएन हूं कुड कलंक ने तू कुड दीपक परस्त्री नो अपहरन करनार पार की संपती ने लूटनार तारी कुड दीपक ताने कौण दिरदा उसे अंगजे ने रावाणे करू कि तारा मालीक मा जो आठली में दी शक्तियती न वदू अतू तो पसी राज ले आठ विष्टिकार तरी के तनसुका मोग लेगा युद्ध करी लहू जोई है अंगदे को रावाण खोटी गेर समझ नहीं करीश हमारा मा कायरता जेने हमें तारी पांसे आगाची हम नहीं मानीश पान राम तने मारे हमा राम नहीं शुभा नहीं क्या तूं क्या राम अतो प्रभू ये मने आदेश नदी आप रावाण है तर भगवान ने करू न पड और अखिल अगाने खलास करी नागों, उजाडी नागों, मारी माता सी॥ा जिने तो लई जाओ पर तारी राणियों नहीं लई जाओं अपली मारा मशक्ति पंड़ अमारी समस्कूर्ती अपहरण ने न सिमरपन्द ने है अमारा थी ये पगलू भराया रावनочку जवाबो अ निंदा करवाला है। मानव नो स्वभाव चे। सामे कई करी नशके। गंवे ते ला प्रयास होकरे पाजलती पड़े मा कई सफ़ण नथाए। कोई प्रमाल आपी शके नी दलीलों मा पहुंची शके नी दरे तरी ते मानवी जारे सामी व्यक्ति थी आरे चारे मानवी नो स् और आम आलए कि मासूँचे ना मके अतूनी एकछे ना पिताए वन मा मुक्ले। कई म सफ़ण ना पिताए वन मा मुक्ले। आने आने अमा याने पत्नी ना वी रह मावदारे दूखी से। अमा छेसो जारे राम निंदा शरू करी। जब तेही कीन राम की निंदा क्रोधवंत तब भैवु कपिन्दा हरी हर निंदा सुन ही जेकाना हरी हर निंदा सुन ही जेकाना होगी पाप गो घात समाना राम निंदा जारे करवा लायो त्यारे अंगद थी सहन थैं उने मानस नूँ हने अपना धर्म गरंथो नूँ ऐसी दान्त छे हरी हर निंदा जेकान थी सावले एने गो घात नूँ पाप लाले मानस मा तो खाज है निंदा करनारों तो गुझेगार छे, पड़ सामवलनार ने पड़ दोश ला ले निंदा सामवड़ी पड़े जाग्न वल कंयए जे अंगद राम भक्त प्रभुनी निंदा कें साहन करें मानस मा तो एम लेगु जे निंदा करें निका तो जीब खेची लेगी। का इन बोलतो बंद करें। जीब खेचवानू तो अत्यारना कालमानू कुल न पड़े। पान। आ तो एन बोलतो बंद करवो एने समझाव वो के वही तू सत्के समझ। अने हम चताई न समझे तो त्यां थी कान बंद करें आपने जता रेगा। पड़े मा भाग नहीं लेगा। तुलसी जी एक मारग बता देशे। जारे निंदा करवा लागे हो अंगद कैम सहन करीशे के कपी कुंजर एक दम कुपीत था आजे। पड़े भुजदंड अंगद जी जोर थी राम के इन धर्ती उपर पचा लिया। जा भुजदंड अंगद धर्ती उपर हाथ पचा लिया। आखी धर्ती मा कमतारी छुटी गए। धर्ती कापी गई। इतलुजने सियासनों डोलया। अने सभाब एठेली जी अतिवदी सियासन उपर थी नीचे आवी। खुद रावन नीचे पड़ी गए। राम जीना बान जीतों मुगूट पड़िया था पड़ आनी भुजाती स्वयम पोते पड़ियो। गादी उपर थी नीचे। दसे मुगूट नीचे पड़ी गए। अंगा जोई रावन जपट मारीन मुगूट लेवा गयो। एमां अंग दे चार मुगूट लेए लिधा। रावन ना आचमा छो रहा तो छो तो छो पनपास आएने पड़िया। अवे माथा देश अने मुगूट छो एक केवो लागतो होशे। मुढता आवी गए एने ख्याल न रहे। छो मुगूट मस्तक उपर पेरे आचे। चार मुगूट लेए अंगा दे ठेक्या। राम ने पासे सुबेल नी तड़िटिवा। अंगा दे एके मुगूट न पेरे उने तर चार माधी एक पेरे होत तो अथ वायने चार राम पासे मुगूट लवानो निरणे केरे होत तो पांच लईले वा जोईता तो एक पेरीन चार मुगली देवा। पड़ अंगदे जगतने बतायूं कै एक वाणर मुखको मारे एक वाणर थपाट मारे धर्ती उपर तो रामण जिवानी शत्ता नीचे पड़े तो इओ मुगूटू मारा माथा ऊपर मुगूटू तो इओ सत्ता मारा माथा उपर क्या सुदी सला Подदे शत्ता माल सुधीते व्याख्याज करी धर्बनी, धर्मा अचरन कोई दिवस कर्यू नहीं, अवे छ शास्त्र प्रमाने वर्त, तारिक बुद्धी मा शास्त्र उतार, अने आ चार वस्तु राम पास मुख्ली दवचू, अवे समाच, चार मुगूट रामना तरफ, रामना पास लागे, मैं बारवा मुकाम किरूए, नहीं मुकलवा ने शरुआत करी।